नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम vultures के बारे में पढ़ेंगे। अभी हाल ही में द हिंदू में एक एडिटोरियल आया था जिसमें बताया गया था कि तमिलनाडु की सरकार के द्वारा vultures के प्रोटेक्शन को लेकर कुछ काम किया जा रहा है। देखिए, अगर साउथ की बात की जाए तो वहाँ पर तमिलनाडु में स्पेसिफिकली vultures की एक अच्छी खासी पॉपुलेशन पाई जाती है और उनकी पारिस्थितिकी तंत्र में इम्पोर्टेंस को देखते हुए सरकार के द्वारा काफ़ी सारे प्रोटेक्शन के प्रयास भी किए जा रहे हैं। तो vultures की हमारे इकोसिस्टम में क्या महत्ता है और उनको लेकर किस तरह के काम किए जा रहे हैं, कितने टाइप के vultures मिलते हैं भारत में, इन सबको लेकर हम आज के वीडियो पे चर्चा करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सप्लेन्ड एक सीरीज आई थी saving the vultures of Tamil Nadu, and यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पूरा आर्टिकल आया था, यह आया था Tamil Nadu mission to save the critically endangered vultures. देखिए vultures में भी क्या है कि जो कुछ प्रजातियां हैं वो एंडेंजर्ड हैं, कुछ प्रजातियां क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं। तो जो प्रजातियां क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं मतलब उन पे ज़्यादा खतरा है, उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा कम हो रही है, तो उनको ज़्यादा प्रोटेक्ट करने के लिए काम करने की आवश्यकता है। यहाँ पर देखिए Tamil Nadu government constitute ten member panel for the conservation of vultures, यानी कि गिद्धों की सुरक्षा के लिए उन्होंने दस सदस्यीय पैनल का जो है गठन किया है। देखिए तमिलनाडु के बारे में पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर गिद्धों की एक अच्छी खासी जनसंख्या मिलती है। हालांकि उन्नीस सौ नब्बे के बाद से लेकर थोड़ा सा पॉपुलेशन में थोड़ा नहीं बल्कि काफ़ी जो है डिक्लाइन देखने को मिला है और इसका असर देखिए पूरे भारत पे पड़ा है तो तमिलनाडु में भी पड़ा है। तमिलनाडु की अगर स्पेसिफिकली मैं बात करूं कि वहां पर गिद्धों की जनसंख्या में क्यों कमी देखने को मिल रही है, तो देखिए दरअसल वहां पर एक क्षेत्र है सिरियूर, अनाईकुट्टी और बोकापुरम। इस वाले एरिया में पहले vultures के काफ़ी सारे घोंसले जो है मिलते थे, लेकिन यहाँ पर सिंगूर पठार में मंदिर पर्यटन के लिए जो है फेमस है और यहाँ पे काफ़ी सारा मतलब इस मंदिर में फेस्टिवल्स वगैरह भी होते हैं, तो काफ़ी सारे पर्यटक लोग यहाँ पर इकट्ठे होते हैं। हाल ही के दिनों में ये सर्वे किया गया और उस सर्वे में ये पाया गया कि जो vultures हैं वो अपना जो मंदिर के आसपास का नेस्टिंग थे उनको छोड़कर जा रहे हैं। तो जो कुछ पर्यावरणविद थे उनके द्वारा ये डिमांड की गई कि जो टूरिस्ट की यहाँ पर भीड़ इकट्ठी हो रही है उनकी संख्या पर नियंत्रण किया जाए, क्योंकि इससे vultures के पॉपुलेशन पे जो है सिरियूर, अनाईकट्टी और बोकापुर की अगर बात करें तो वहाँ पर असर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा देखिए एक इन्वेसिव स्पीसीज लेंटेना कैमरा, ये देखिए उस एरिया में काफ़ी देखने को मिल रही है। ये जो एक इन्वेसिव स्पीसीज है एक्चुअली इस तरीके की होती है कि vultures को खाना खाने में प्रॉब्लम होती है। जैसे उनको क्या है, उनके पंख बड़े होते हैं तो अब अगर वो अपने भोजन के पास नीचे उतर रहे हैं या वापस आसमान में जा रहे हैं तो उसके लिए खुले स्थान की ज़रूरत होती है। बट इस लेंटेना कैमरा जैसी आक्रामक जो खपर खरपतवार है, इसकी वजह से उन्हें प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। इसके अलावा पानी का जो अवैध दोहन हो रहा है, तो गर्मियों के दिनों में पानी की कमी जो वहाँ पर हो जाती है, जलवायु परिवर्तन का जो असर देखने को मिल रहा है, जंगल में जो बार बार आग लगने के केसेस हो रहे हैं, इसकी वजह से भी गिद्धों की प्रजातियों पर न सिर्फ तमिलनाडु में बल्कि पूरे भारत में असर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक टर्मिनेलिया अर्जुन के पेड़ होते हैं, ये एक पेड़ की प्रजाति है जिसमें vultures जो है अपना आप कह सकते हैं घोंसला बनाते थे, लेकिन समय के साथ क्योंकि इन पेड़ में भी कमी देखने को मिल रही है, जैसे जैसे फॉरेस्ट कट रहे हैं, तो उन घोंसलों के लिए vultures को क्या है अपना प्राकृतिक आवास नहीं मिल पा रहा, जिसकी वजह से भी उनकी पॉपुलेशन पर एक दबाव देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ कारण थे जो स्पेसिफिकली तमिलनाडु में vultures की पॉपुलेशन को प्रभावित कर रहे हैं। और इसी के लिए जो कंजर्वेशनिस्ट हैं तमिलनाडु के, उन्होंने वल्चर कंजर्वेशन कमेटी का जो स्टेट में फॉर्मेशन हो रहा है इसको welcome किया है। तो देखिए, हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के प्रभावी संरक्षण के लिए संस्थागत ढांचा स्थापित करने के लिए एक राज्य स्तरीय समिति का क्या है, गठन किया है। ठीक है, तो ये तो हमें पता चला कि एक स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी कुछ काम जो है vultures के लिए किया जा रहा है। इसका मतलब जो गिद्ध है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिए, ये प्रकृति के सफाई कर्मचारी माने जाते हैं। जो काम बाकी लोगों के लिए खराब माना जाता है उसी काम को ये लोग करते हैं, उसी के लिए उनको बैड रेपुटेशन भी मिली है, बट इसीलिए ये इकोसिस्टम के क्लींजर के रूप में भी जाने जाते हैं। अगर ये प्रकृति के अंदर ये अपना जो काम है ना करें तो हम बहुत सारी बीमारियों से, बहुत सारी प्रॉब्लम से जो है ग्रसित हो जाएंगे। तो देखिए, भारत की अगर बात करें तो मैंने आपको बताया था 1990 के दशक के बाद से पॉपुलेशन में गिरावट देखने को मिल गई थी। तो 1993 से लेकर 2003 के मध्य भारत की गिद्धों की आबादी में 96% की जो है गिरावट देखी गई है। ठीक है, टोटल अगर प्रजातियों की बात करें तो भारत में गिद्धों की नाइन प्रजातियां जो है मिलती हैं, जिसमें से चार, थोड़ा सा नाम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, ओरिएंटल व्हाइट बैक्ड गिद्ध, लॉन्ग बिल्ड गिद्ध और रेड हेड वल्चर और इजिप्टियन जो vultures है, ये जो चार स्पीसीज हैं ये तमिलनाडु में भी मिलती हैं और इनमें से कुछ जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, तो इसलिए प्रॉब्लम जो है फेस करने को मिल रही है। यहाँ पर नाइन स्पीसीज के जो है नाम बताए गए हैं और बेसिकली उनका आईयूसीएन में क्या स्टेटस है ये भी बताया गया। इसको थोड़ा सा याद रखने की कोशिश कीजिएगा, prelims में कई बार पूछा जाता है। जैसे oriental white backed vulture critically endangered है, स्लेंडर बिल्ड वल्चर ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, लॉन्ग बिल्ड वल्चर की बात करें क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इजिप्टियन वल्चर की बात करें ये भी एंडेंजर्ड है, रेड हेडेड वल्चर ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इंडियन ग्रिफॉन वल्चर ये लीस्ट कंसर्न्ड है, हिमालयन ग्रिफॉन नियर थ्रेटेंड है और सिनरस वल्चर ये भी नियर थ्रेटेंड है और बियर्डेड वल्चर जो है ये भी नियर थ्रेटेंड है। यहाँ पे आप देखेंगे एक दो तीन चार, ये जो चार बेसिकली वल्चर की स्पीसीज है। ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और इनको लेकर जो है पूरे भारत में प्रयास किए जा रहे हैं। गिद्धों का महत्व तो देखिए, जो vultures होते हैं वो सिर्फ इन्वायरमेंटल हेल्थ के लिए ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये सिर्फ प्रकृति में जो एक बैलेंस बना के रखते हैं, खराब चीज़ों को क्लींस आउट कर देते हैं, सिर्फ इसलिए महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि इनका एक रिलीजियस सिग्निफिकेंस भी है और कल्चरल सिग्निफिकेंस भी है। फॉर एग्जाम्पल, भारत के अंदर जो पारसी समुदाय है उनके यहाँ धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से गिद्धों का काफ़ी महत्व है। और भारत के बाहर ग्लोबल, अगर आप देखें ग्लोबल लेवल पर, तो वहाँ भी गिद्धों का कल्चरल और रिलीजियस जो है आपको एक देखने को मिलेगा। देखिए vultures जो है एपिडेमिक्स जो होते हैं उनके आउटब्रेक को प्रिवेंट करते हैं, क्योंकि ये बेसिकली जो कैराकस होता है उसको खा लेते हैं पहले ही, ताकि उससे पहले ही कि जब उसमें फंगस या बैक्टीरिया जो पैथोजेनिक होते हैं इनका जो है कल्चर हो, इंक्रीमेंट हो। कहने की बात ये है, जो कारकस होता है, ठीक है, आप ये मानकर चलिए जब जानवर मर जाते हैं तो मरने के बाद वो जंगल में इधर उधर सड़े गले रहते हैं, तो उस पर गिद्ध जो है फीड करते हैं। अगर वो ऐसा ना करें तो वो जो है उनका सड़ना लगातार होता रहेगा, उसमें काफ़ी सारे पैथोजेंस जो हैं अपना घर बना लेंगे, बाद में उनका पर्यावरण में जो है विस्तार होगा और उससे एपिडेमिक वगैरह का ब्रेकआउट होता है। तो हमारी हेल्थ के लिए भी vultures काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, ये शव फीडर है, संक्रमण का नियंत्रण करते हैं, प्राकृतिक तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। संक्रमित शवों पर ये खाना तो खाते हैं लेकिन ये इन्फेक्टेड नहीं होते, ठीक है, इनको इन्फेक्शन नहीं होता है। इसका रीज़न क्या है, इनके पेट में काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग एसिड मौजूद होता है जो पैथोजन को मारने के लिए काफ़ी ताकतवर होता है। यानी कि नेचर ने इनको क्लींस करने का काम अगर दिया है तो इनको इसी तरीके से बनाया है कि ये जो है उस काम को अच्छे से कर पाए, ठीक है। गिद्ध कई बीमारियों को फैलने से रोकने में मदद करते हैं। जो मृत मवेशी या वन्य जीव होते हैं उनके शवों को सड़ने से पहले खाकर जो विषाक्त पदार्थ पर्यावरण में प्रवेश कर जाएंगे उस चीज़ को ये रोकते हैं। ये जो वाटर रिसोर्सेज होती हैं उनको भी पॉल्यूट होने से रोकते हैं, क्योंकि जब इस तरह का जो कारकस होगा अगर वो पानी में मिल जाता है तो वो पानी भी जहरीला हो जाता है, ठीक है। कई बार गाँव वगैरह में होता है ना, किसी तालाब में अगर कोई पशु मर गया है और लंबे टाइम तक है तो उस तालाब का पानी जहरीला हो जाता है। देखिए गिद्धों को लेकर हाल ही में कुछ अध्ययन हुए हैं, इससे उनकी जो शारीरिक संरचना है उसके बारे में पता चला है कि इनकी जो हीमोग्लोबिन और हृदय की संरचना से संबंधित कई ऐसी विशेषताएं होती हैं जिसकी वजह से ये कुछ असाधारण वातावरण भी अगर हो तो वहाँ भी सांस ले सकते हैं, यानी इनकी ब्रीदिंग कैपेसिटी भी थोड़ी सी अच्छी होती है। तो vultures are important for people and for environment. क्यों? क्योंकि ये कारक इसको खाते हैं तो ये नेचर के गार्बेज कलेक्टर बेसिकली माने जाते हैं। डिजीज वगैरह को जो है, जैसे प्लेग हो गया, रेबीज हो गया, जो जानवर अपने में कैरी करते हैं उनको ये फैलने से रोकते हैं, क्योंकि उन जानवरों को अगर ये फीड कर लेते हैं तो रेबीज के कीटाणु जो हैं फिर फर्दर नहीं फैल पाते हैं, ठीक है। इनका यूनिक डाइजेस्टिव सिस्टम होता है जो बग्स को, एंथ्रेक्स जैसे डिजीज को इनको डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है।
और साथ में इनका जो रिलीजियस इंपॉर्टेंस है वो तो है ही, पारसी समुदाय के बारे में आप थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। भारत में गिद्धों की स्थिति, ये मैप दिया गया है कि नाइन स्पीसीज जो है इस तरीके से भारत में जो है मिलती है, just for a symbolic purpose. गिरावट के कारण क्या है? अगर कोई प्रजाति इतनी महत्वपूर्ण है तो इसकी गिरावट के कारण क्या है? सबसे पहला कारण तो देखिए क्या है कि हम लोग इनको बैड बर्ड्स के रूप में कई बार मानते हैं, एक स्टिग्मा जो है इनके साथ जुड़ा रहता है क्योंकि वो क्लींजिंग क्लींजिंग का काम कर रहे हैं। उसकी जितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है काम की, उतनी बेचारों की इनकी बैड रेपुटेशन है, ठीक है। तो इस वजह से क्या है कि इनकी जनसंख्या को लेकर जागरूकता का अभाव है, मतलब हम आम आदमी समझ ही नहीं पाता कि गिद्धों को बचाने की हमें ज़रूरत क्यों है, क्योंकि according to us they are like bad birds, right. तो एक तो ये है। दूसरा एक जो बहुत मूल कारण है जो UPSC में पूछा भी जा चुका है कि देखिए पशुओं को एक दवाई दी जाती थी जिसका नाम था डाइक्लोफिनेक। ये जो डाइक्लोफिनेक दवाई है ये बेसिकली एक नास एड दवाई है और ये पशुओं में दर्द को मिटाने का काम करती थी। ये जो दवाई है इसका बहुत ही ज़्यादा सीवियर प्रभाव पड़ता है vultures पर और इसकी वजह से इनके अंदर एक बीमारी आ जाती है और जिस जो फाइनली इनकी डेथ का रीज़न बनती है। यहाँ पे देखिए आईयूसीएन की रेड लिस्ट में vultures की पॉपुलेशन को काफ़ी डिक्लाइन पर रखा गया था और सर्वे ने ये बताया था कि जो डिक्लाइन हो रहा है थ्रू आउट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, यानी कि पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में ये जो ब्रेक डिक्लाइन हो रहा है ये 1990 से शुरू हो गया था, काफ़ी एक्सट्रीम रहा है। और जो डाइक्लोफिनेक है उसको आइडेंटिफाई किया था, ये जो मोरालिटी का केस हो रहा है, क्योंकि इससे क्या होता है vultures में रीनल फेलियर हो जाता है और जिसकी वजह से फिर जो है इनकी फाइनली डेथ हो जाती है। डाइक्लोफिनेक के अलावा भी बहुत सारे अन्य जो कीटनाशक हैं, जो भारी धातुएं हैं, जैसे देखिए ऑर्गेनोक्लोरीन कीटनाशक, पॉलीक्लोरीन बाइफेनिल, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, इनकी उपस्थिति भी गिद्धों में मृत्यु का कारण बनती है। जैसे हमारे यहाँ जो मवेशी होते हैं जो दूध वगैरह देते हैं, हम उनको टाइम टू टाइम बहुत सारी मेडिसिन देते रहते हैं। जब वो मर जाते हैं तो वो मेडिसिन के रेसिड्यू तो उनके बॉडी में रहते हैं, वही वहाँ से शिफ्ट हो जाते हैं vultures के पास, जो vultures के लिए बेसिकली हानिकारक हो रहे हैं। इसके अलावा बिजली के तारों के टकराने की वजह से भी इनकी जनसंख्या में कमी आई है। इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक की इलेक्ट्रिक जो लाइंस बिछ गई हैं वो प्रॉब्लम करती है। इनके प्राकृतिक आवास नष्ट हो रहे हैं, जैसे मैंने अर्जुन पेड़ के बारे में आपको बताया। इसके अलावा और क्या रीज़न है, देखिए विषाक्त भोजन, अगर भोजन के अंदर इस तरह के रेसिड्यूज थे जो जहरीले थे तो वो क्या है इनके रक्त में यूरिक एसिड में जमा हो जाते हैं, है ना, और इनके आंतरिक अंगों के चारों ओर क्रिस्टलीकरण होता है जिससे इनकी मृत्यु होने की क्या है संभावना बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे रीजंस हैं जिनको आप साइट कर सकते हैं वन टू थ्री फोर करके, जो vultures की पॉपुलेशन में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि कई बार डाइक्लोफिनेक तो हमें याद हो जाता है बट हमें वन डायमेंशन पे ही आंसर बेस नहीं रखना होता, मोर डायमेंशंस भी कवर इसमें करनी रहती हैं।
तो अगर प्रॉब्लम है और इम्पोर्टेंस भी पता है तो फिर इनके प्रोटेक्शन को लेके क्या प्रयास हो रहे हैं। तो हमने देखा स्टेट लेवल पर, जैसे तमिलनाडु का एग्जाम्पल कि वहाँ पे एक पैनल बनाया गया है। नेशनल लेवल की बात करें तो 2006 में तीन साल के लिए इनकी प्रोटेक्शन को लेकर एक प्रोग्राम शुरू किया गया था, गिद्धों के संरक्षण को लेकर एक कार्यक्रम। 2020 में जो national board of wild life sanctuary है उनके द्वारा एक फिर से प्रोग्राम शुरू किया गया और वो प्रोग्राम जो है उनका लंबे समय के लिए जो है रखा गया कि आने वाले कुछ सालों में vultures के संरक्षण को लेकर हम मोर एक्टिव होकर काम करेंगे। इसके अलावा इनको कानूनी संरक्षण भी दिया गया है, जैसे तीन प्रजातियां जो बियर्डेड होती है, लॉन्ग बिल्ड और ओरिएंटल व्हाइट बैक्ड होती है, उनको वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की जो अनुसूची एक है उसमें ये प्रोटेक्टेड है। ठीक बात है। इसके अलावा जो अन्य छह प्रजातियां होती हैं उनको वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की अनुसूची चार में जो है प्रोटेक्ट किया गया है। हाईएस्ट नंबर अगर अनुसूची वन है तो हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन मिला हुआ है, जैसे जैसे आप नीचे आ जाएंगे तो प्रोटेक्शन का लेवल कम हो जाता है। ठीक है, केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर दो कार्य योजना, पहली जैसा कि मैंने आपको बताया 2006 में और दूसरी जो है 2020 से 25 तक के लिए संचालन कर रही है। ये ध्यान रखिएगा कि ये जो परियोजना है इसको नेशनल बोर्ड जो है ऑफ वाइल्ड लाइफ जो है उसके द्वारा संचालित किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए minister of environment forest and climate change under the new action plan for vulture conservation 2020-25 Uttar Pradesh, Tripura, Maharashtra, Karnataka और तमिलनाडु को जो है वल्चर कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर्स जो है सरकार की तरफ से दिए गए हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो वल्चर कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर्स है इनके लिए बाकायदा उनको हेल्प की जाएगी। इन इन स्टेट में पॉपुलेशन के बेस के आधार पर इनको जो है चुना गया और यहाँ पे जो न्यू एक्शन प्लान्स आया था वो 2020-25 के लिए उसकी बात की गई है। तो मेजर ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इस एक्शन प्लान की? सबसे पहला जो बहुत ज़रूरी है वो तो ये है कि ये जो डाइक्लोफेनेक है इसको बेसिकली रिमूव किया जाए, इस पर सख्त बैन लगाए जाए, ये जो है मिलनी बंद हो जाए। इस पर बैन लगाया भी गया, स्टिल लीकेज हो जाती है, तो उस लीकेज को रोकने की जो है बात की गई है कि ह्यूमन फॉर्मुलेशन, जानवरों के लिए तो दवाई मान लीजिए बैन कर दी गई, लेकिन मनुष्यों के लिए जो दवाइयाँ हैं उसमें भी तो डाइक्लोफेनेक की कुछ फॉर्मुलेशन है, उसको ये लीकेज भी ठीक की जाए। जो एग्जिस्टिंग वल्चर साइट्स है उनकी रिकवरी की जाए, नई साइट्स को बनाया जाए, एक्सपेंशन किया जाए, लोगों के अंदर जो है जागरूकता जो है बढ़ाई जाए। ठीक है, इसके अलावा जो बेसिकली क्रिटिकली एंडेंजर्ड vultures है उनको लेकर कुछ स्पेसिफिक काम जो है किए जाए। ठीक है, यहाँ पर देखिए 2008 में जो डाइक्लोफेनेक दवा थी उसका पशु चिकित्सा के उपयोग में प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन फिर भी कहीं-कहीं इसका यूज जो है हो जाता है। इसके अलावा गिद्धों की आबादी वाले क्षेत्र में आठ स्थानों पर जो गिद्ध सुरक्षित क्षेत्र कार्यक्रम है इनको लागू किया गया है।
किसी क्षेत्र को गिद्ध सुरक्षित क्षेत्र तभी घोषित किया जा सकता है जब मवेशियों के शवों के सर्वेक्षण में लगातार दो सालों तक कोई जहरीली दवाएँ ना मिले और गिद्ध आबादी वहाँ की स्थिर हो, घटती ना हो। अगर ये कंडीशन पूरी होती है तो उसको एक गिद्ध सुरक्षित क्षेत्र के रूप में घोषित कर दिया जाता है। 2001 में हरियाणा का जो पिंजौर है वहाँ पे गिद्ध देखभाल केंद्र वल्चर केयर सेंटर की स्थापना भी की गई थी। इस तरह के जो इनिशिएटिव्स हैं ये काफ़ी हेल्प कर रहे हैं। फिर देखिए नौ गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किए गए थे और इनमें से तीन का जो संचालन है वो बहुत एक इंपॉर्टेंट बॉडी है उसके द्वारा किया जा रहा है, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी। हमने prelims के टाइम पे भी इसको काफ़ी बार पढ़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट ये साइट है, इसको प्लीज़ थोड़ा सा याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, केंद्रों में जो गिद्धों की तीन प्रजातियां white back, long bill, slender bill, इनका जो है संरक्षण किया जा रहा है। तो these are some initiatives जो गवर्नमेंट के द्वारा जो है vultures की पॉपुलेशन के लिए उठाए जा रहे हैं। इसके अलावा ये भी मांग की जा रही है विशेषज्ञों के द्वारा कि कितने गिद्ध हैं, उनके घोंसले कितने हैं, उनके जो शिकार स्थल है, उन सबको देखने के लिए एक समकालिक गिद्ध जनगणना भी की जाए, ताकि अगर सही डेटा हमारे पास होगा तो सही तरीके से हम इनिशिएटिव्स ले पाएंगे, जहां जितनी ज़रूरत होगी उतना काम जो है हम कर पाएंगे। ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट. तो मुझे उम्मीद है vultures के बारे में एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो होनी चाहिए थी वो आपको पता चल गई होगी। हमने vultures की इंपॉर्टेंस, उनको क्या खतरे हैं और उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, तीनों एस्पेक्ट्स को इस वीडियो में कवर किया है। ध्यान से देखिएगा, काम आएगी। बाकी इसी तरह अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए। मुझे उम्मीद है कि आप जिस लक्ष्य के लिए दिन रात इतनी मेहनत कर रहे हैं उसमें आप कामयाब ज़रूर होंगे। नमस्कार, जय हिंद, शुभ हो आपका दिन।